हन से दूध बहाने लग गई यह मुना नदी तो लागे दूध आज की इस वीडियो में आप एक बहुत खूपसूरत और सुद्ध रूप से गिर नसलगी गाए जो की ताजा बैवी और जिसके साथ बच्छडी है फीमेल काफ है वे दिखा रहा हूं और आप यूवर से एक गुजारिश और भी करूँगा कि जैसा आपने गुजरात में मोडल देखा है मोडल किस तरीके का देशी गोवन्स को ग्याबिन करवाने का याने कि उसके लिए नंदी का सेलेक्शन गिर नसल का ही रहता है हमेशा से उसमें किसी तरीके की एच्चेफ या जर्सी विदेशी किसी नसल का मिश्रण नहीं देखने को मिलता और ना ही राठी, साइवाल, थारपार का रितियादी किसी दूसरी गायों के सिमन का उप्योग गिर नसल की गाये में गिर नसल के ही सिमन का उपयोग किया जाता है या गिर नसल के नंदी की से ही उसे ग्याबिन करवाया जाता है आप से मेरी गुजारिश है कि आप अपने यहां की नसलों को समवर्दित और सरक्षित करें और उनको उसी नसल के नंदी से ग्याबिन करवाएं सिमन का भी उपयोग करें तो गाय की नसल के अनुरूपी सिमन का उपयोगो तब भी गायों की नसल में संवर्धन देखने को मिलेगा और आप भी एक अच्छी खासी कीमत उसकी ले पाएंगे क्योंकि मिश्रित नशलों की कीमते भी इसी तरीके से खराब हो जाती है इसलिए मेरी गुजारिश को आशा करूंगा आप ध्यान रखेंगे गिर नसल की गाये लंबे कान है जपर्दस साइज के लंबे चोड़े कान एसे कान की शेप आपको गिर नसल की गायों में देखने को मिलेगी साथी, सुन्दर साजरिक बनावत है हाइट और लेंध भी इन गायों में काफी अच्छी देखने को मिलती है गाये के साथ जो बच्छडी है वे? काबरी है दूसरा बयात है गाये का भी सेकिन्ड लेक्टेशन है और बैयुए इससे पांच दिन हुए है गर्बनाल नाभी से लटकती भी देख पा रहे हैं आप पांच दिन की बैयुए है और नीचे बचड़ी है फीमेल का अफशांदा रडर क्वालिटी है 12 लीडर से अदिक दूध पहले ब्यांत में इस गाये ने दूध दिया है और इस बार इससे 14 लीडर से अधिक की दूध चमता की उम्मीद की जा रही है अच्छी प्रविश से गाये 14 लीडर दूध चमता भी आसिल कर सकती हैं क्योंकि इन गायों की नसलों का समवर्दन किया गया है अच्छे नंदी से ग्याबिन करवाई जाती है इसी से इन गाये में दूद छमता भी आपको शांदार देखने को मिलती है निलेश जी जो कृष्णा गिर्फारम के ओनर हैं बावनगर गुजरात के रहने वाले हैं इस गाये को सैल के लिए अविलबल करवा रहे हैं इ या विजिट करकर गाये को अच्छे तरीके से देखे जाचे परखें मिल्किंग भी आप इसकी दो समय तीन समय नहीं अपीतू दस दिन भी ठहर कर यहां निकाल कर देख सकते हैं कीमत इस गाये के लिए 55,000 रुपीज डिमांड की गई है या विजिट करकर इस गाये के अला कर हमें प्रोत्साइद जरूर से करें धन्यवाद दोस्तों